तो Star Martial God Technique के पिछले एपिसोड में हमने देखा कि सिंघे जाओयान को उस टूर्नामेंट में बड़े ही आराम से हरा देता है और अब हमें दिखाया जाता है कि जाओ फैमिली का हेड यू फैमिली के हेड के सामने बैठा होता है और उससे बोल रहा होता है कि उसने कभी नहीं सोचा था कि सिंघे इतना ज़्यादा टैलेंटेड होगा और इतनी जल्दी वह अपना लेवल बढ़ा लेगा और अगर सिंघे इसी तरह पावरफुल बनता रहा तो वह जाओ फैमिली को एक दिन डिस्ट्रॉय कर देगा। और तभी यू फैमिली का हेड अपने बगल में खड़े एक आदमी से बोलता है, चैंडेन, मुझे पता चला कि इस लड़के ने अभी कुछ महीने पहले ही कल्टीवेशन प्रैक्टिस स्टार्ट की है और अभी यह फिफ्थ लेवल पर पहुँच चुका है, तो क्या यह बात सच है? डेंग बोलता है, यह इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सच है। अब यू फैमिली का हेड बोलता है, अगर वह लड़का इतना ज़्यादा टैलेंटेड है तो उसे टियांगसेंग एकेडमी से क्यों बाहर निकाल दिया गया? जिस पर डेंग उसे बताता है कि इस बारे में किसी को भी नहीं पता, पर लोग कहते हैं कि इस मामले में नॉर्थन सिटी का कुछ हाथ है। अब यू फैमिली का हेड बोलता है कि अगर सिंघे के साथ नॉर्थन सिटी का कुछ लेना देना है तो हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। तभी डेंग बोलता है कि अगर अभी उन्होंने सिंघे का कुछ नहीं किया तो सिंघे बाद में चलकर उनके लिए भी खतरा बन सकता है, क्योंकि यू फैमिली ने ही सिंघे की आंट को मारा था और अगर सिंघे इसी तरह ताकतवर होता रहा तो एक न एक दिन वह हमसे ज़रूर बदला लेगा। तो फिर क्यों ना वो सभी सिंघे को ताकतवर बनने से पहले ही मार दे, जिनसे उन्हें आगे चलकर फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब यू फैमिली का हेड बोलता है, डैंग तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो और अभी सिंघे हेवनली रेलम के सिक्स्थ लेवल के आसपास है, तो फिर तुम हमारे कुछ लोगों को भेजकर सिंघे को मरवा दो, पर इस बात का किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कि यह काम हमारे आदमियों ने किया है। डैंग बोलता है, ठीक है, वह किसी को भी पता चले बिना ही यह काम कर देगा। और अब यू फैमिली का हेड वहाँ से जाने लगता है और तभी यू फैमिली का हेड रुककर बोलता है कि डैंग, पिछले कुछ सालों से ये फैमिली ने अपना कर भी नहीं चुकाया है और जाओ फैमिली का भी काफ़ी कर बाकी है, तो फिर तुम जाओ फैमिली का भी पूरा कर ये फैमिली से वसूल करो और इन फैमिलीज को लेकर आइंदा मेरे सामने ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, वरना तुम्हें पता ही है कि मैं तुम्हारा क्या करूँगा। अब यह सुनकर डैंग काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और बोलता है कि अब आगे से वह यह सब कुछ खुद ब खुद संभाल लेगा, तो इस बार वह उसे माफ़ कर दे। और अब यू फैमिली का हेड वहाँ से चला जाता है और अब जाओ फैमिली का हेड वहाँ पर उठता है और डैंग को thanks करते हुए बोलता है कि आज डैंग ने उसकी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मदद की है, पर डैंग वहाँ से बिना कुछ बोले चला जाता है। अब डैंग का ये एटीट्यूड देखकर जाओ फैमिली का हेड बोलता है कि शायद से डैंग भूल गया कि वह यू फैमिली द्वारा पाला गया एक कुत्ता है और शायद इसीलिए वह खुद को ग्रेट समझता है। अब हमें दिखाया जाता है कि एक जगह पर बैठकर सिंघे अपनी कल्टीवेशन प्रैक्टिस कर रहा होता है और अब वह जब अपनी कल्टीवेशन प्रैक्टिस करके उठता है तो वह देखता है कि उसके बगल में ही यूनिंग सो रही होती है। अब सिंघे यूनिंग के पास आता है और बोलता है कि अगर यूनिंग उसके साथ रहेगी तो उसे और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ेगा और क्या वह इस तरह खुले आसमान के नीचे इस शोर के बीच सो पाएगी, उसके लिए यह काम काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। तभी यूनिंग बोलती है, नहीं, यह उसके लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है।
और वह सभी प्रॉब्लम्स को खुशी खुशी फेस करेगी क्योंकि वह सिंघे के साथ होगी। और तभी उन दोनों के ऊपर कोई फायरबॉल से अटैक करता है। सिंघे उसे देख लेता है और वह यूनिंग को लेकर वहाँ से हट जाता है। और अब वहाँ पर कई सारे मार्क्समैन आ जाते हैं। अब वह मार्क्समैन वहाँ पर यूनिंग को देखकर परेशान हो जाते हैं और बोलने लगते हैं कि नॉर्थन सिटी की प्रिंसेस यहाँ पर क्या कर रही है। वहीं सिंघे उन सभी मार्क्समैन को देखकर समझ जाता है कि वह सभी हेवनली रेलम के सिक्स्थ लेवल पर है और सिंघे और यूनिंग एक साथ मिलकर भी उन सभी का सामना नहीं कर सकते हैं। इसीलिए अब सिंघे यूनिंग का हाथ पकड़कर वहाँ से भागता है और वह सभी मार्क्समैन उनका पीछा करने लगते हैं। तभी सिंघे यूनिंग को लेकर उस लेक में कूद जाता है। वहीं मार्क्समैन अभी भी उनका पीछा कर रहे होते हैं। अब वह दोनों जाकर लेक में एक पत्थर के पीछे छुप जाते हैं। यूनिंग बोलती है, सिंघे, आखिर यह लोग कौन है? सिंघे बोलता है, उसे नहीं पता, पर उसके ख्याल से इन्हें यू फैमिली के लोगों ने भेजा है। यह सभी हेवनली रेलम के सिक्स्थ लेवल पर है और वह दोनों एक साथ उन सभी से फाइट नहीं कर सकते हैं, इसीलिए उन दोनों को इनसे छुपना होगा। अब यूनिंग और सिंघे तैरते हुए एक आइलैंड पर आ जाते हैं। वहीं सिंघे को वह आइलैंड काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रहा होता है और तभी वहाँ पर एक बीस्ट के चिल्लाने की आवाज़ आती है। और अब वह दोनों देखते हैं कि उनकी ओर एक बहुत बड़ा बीस्ट आगे बढ़ रहा होता है, जिसे देखकर यूनिंग काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। वहीं उस बीस्ट को देखकर सिंघे काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और सोच रहा होता है कि आखिर इतना बड़ा बीस्ट इस छोटे से आइलैंड पर कैसे आ सकता है। और सिंघे के हिसाब से यह बीस्ट हेवनली रेलम के एट्थ लेवल पर है। और अब वह बीस्ट उन दोनों को देखकर काफ़ी तेज़ी से चिल्लाता है। अब उस बीस्ट के चिल्लाने की आवाज़ को सुनकर वह मार्क्समैन समझ जाते हैं कि सिंघे और यूनिंग उसी आइलैंड पर छुपे होंगे और अब वह तेज़ी से उस आइलैंड की ओर आने लगते हैं। और तभी वह सिंघे और यूनिंग के आगे उस बीस्ट को देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और अपनी जगह पर ही रुक जाते हैं। और अब वह बीस्ट सिंघे और यूनिंग पर अटैक करता है, जिसे सिंघे और यूनिंग रोकने की कोशिश करते हैं, पर वह दोनों दूर जाकर एक पेड़ से टकराते हैं, जिससे यूनिंग बेहोश हो जाती है। अब सिंघे सोचता है कि वह किसी भी हालत में इस बीस्ट से फाइट करके नहीं जीत सकता है, पर आइस स्पीयर का इस बीस्ट पर असर हो रहा है, तो उसे अपनी आइस स्पीयर का यूज़ करके इस बीस्ट को यहीं पर रोकना होगा। वहीं पर दूसरी ओर वह बीस्ट उन मार्क्समैन की ओर देखता है, जिससे डरकर वह मार्क्समैन वहाँ से भाग जाते हैं और अब वह बीस्ट सिंघे पर अटैक कर देता है। वहीं वह सभी मार्क्समैन उस आइलैंड से भागकर बाहर निकलते हैं। अब उनमें से एक मार्क्समैन बोलता है कि उन सभी ने वहाँ से भागकर अपनी जान बचा ली, पर सिंघे कभी भी उस बीस्ट से नहीं बच पाएगा। तो उन सभी को यू फैमिली के हेड के पास जाकर उन्हें यह रिपोर्ट देनी चाहिए कि सिंघे अब मर चुका है और अब वह सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। वहीं उस बीस्ट से फाइट करके सिंघे की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती है, पर उस बीस्ट को एक भी खरोच नहीं आई होती है। और अब सिंघे काफ़ी ज़्यादा थक चुका होता है और तभी वह बीस्ट सिंघे पर अटैक कर देता है, पर उसी वक्त कोई उस बीस्ट पर अटैक करके उसे मार देता है। अब यह देखकर सिंघे काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और सोचने लगता है कि हेवनली रेलम के एट्थ लेवल के बीस्ट को कोई अपने एक ही अटैक में कैसे मार सकता है? अब सिंघे उस पर्सन की ओर देखता है तो वहाँ पर एक लेडी खड़ी होती है। अब वह लेडी बोलती है कि उस दिन तुमने मुझे उस सील से आज़ाद किया था, इसीलिए आज मैंने तुम्हारी यहाँ पर जान बचाई है। यह तुम्हारी काइंडनेस का रिवॉर्ड है। पर वहाँ पर सिंघे को उस लेडी की कोई भी बात समझ में नहीं आती है और अब सिंघे वहाँ पर बेहोश हो जाता है। अब वह लेडी बोलती है कि उसने इस टाइम का 700 सालों से इंतज़ार किया है और लिंग टियन क्या अभी भी इस टाइम पर मौजूद है और अब उन दोनों के बीच सेटलमेंट करने का टाइम आ चुका है। और अब सिंघे देखता है कि वह एक जगह पर उस लेडी के साथ खड़ा है और तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ी गोल्ड फिश आती है। अब सिंघे की आँख खुलती है तो वह देखता है कि वह एक जगह पर लेटा हुआ है। यह देखकर वह सोचने लगता है कि शायद से वह लेडी सिंघे को यहाँ पर लेकर आई है। अब वह लेडी सिंघे के पास आती है और बोलती है कि उसका नाम सांगे गुन है और वह सिंघे से पूछना चाहती है कि सिंघे के डांटियन के साथ कोई प्रॉब्लम है क्या। सिंघे बोलता है क्यों, क्या हुआ मेरे डांटियन को? अब वह लेडी बोलती है तो क्या तुम टियानजू को जानते हो? सिंघे बोलता है नहीं, वह किसी टियानजू को नहीं जानता है। अब वह लेडी बोलती है कि यह अच्छी बात है कि वह दोनों एक दूसरे को नहीं जानते हैं। अब सिंघे पूछता है कि वह लेडी सिंघे को यहाँ पर क्यों लेकर आई है और यूनिंग कहाँ पर है। सियागुन बोलती है कि यूनिंग बिल्कुल ठीक है। अब सिंघे बोलता है कि सियागुन ने उसकी जान बचाई है तो वह सियागुन की मदद करना चाहता है। अब सियागुन सिंघे से उसका नाम पूछती है। सिंघे उसे बताता है कि उसका नाम ये सिंघे है। अब सियागुन बोलती है ये सिंघे, मैंने तुम्हारी जान बचाई है तो तुम मुझे रीपे करना चाहते हो। सिंघे बोलता है हाँ, वह सियागुन की मदद करना चाहता है। अब सियागुन बोलती है कि अभी सिंघे को कुछ दिनों तक इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके बाद वह सियागुन के लिए एक काम कर सकता है। तब तक के लिए सिंघे को सुरक्षित रहना होगा। इसीलिए सियागुन सिंघे को अपनी कुछ पावर देती है और अब वह पावर लेते हुए सिंघे को काफ़ी ज़्यादा पेन होता है। वहीं दूसरी ओर वह सभी मार्क्समैन यू फैमिली के हेड के सामने आ चुके होते हैं और उसे अपना रिपोर्ट देते हुए बता रहे होते हैं कि उन्होंने सिंघे को लगभग मार ही दिया था, पर ऐन वक्त पर सिंघे लेक में छलांग लगाकर वहां से भाग गया। पर वह काफ़ी ज़्यादा अनलकी निकला। वह भागकर एक आइलैंड पर गया जहां पर एक बीस्ट ने सिंघे पर अटैक कर दिया और उन सभी के हिसाब से यूनिंग और सिंघे दोनों ही उस बीस्ट के हाथों मारे गए होंगे। अब यू फैमिली का हेड बोलता है कि तो क्या तुम लोगों ने अपने आंखों से उस बीस्ट को सिंघे को खाते हुए देखा, जिस पर वह मार्क्समैन झूठ बोलते हुए हाँ में जवाब देते हैं। और अब यू फैमिली का हेड उन सभी को वहां से जाने के लिए बोलता है। वहीं एक जगह से छुपकर लियांग यू यह सभी बातें सुन रहा होता है। अब लियांग यू बोलता है कि उसने कभी नहीं सोचा था कि सिंघे इतनी जल्दी मारा जाएगा, पर जो भी हो उसे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाता है।